नमस्कार दोस्तों तो फाइनली इंतजार खतम हो चुका है और SST ने छोई CHSL का टाइपिंग टेस्ट 2020 का रिलीस कर चुका है यह आप सामने नोटेस देख पा रहे होंगे तो चलिए देखते हैं इनने क्या रिलीस किया है तो यहां शुरू में इनने बता रखा है कि जो है CHSL का रिजर्ड टाइटू का जो 13 माई को रिलीस किया था जिसमें 28,133 कंडिडेट्स को टाइपिंग टेस्ट देने के लिए बुलाया गया था फिर यहां second point में इनने mention किया है कि 11,297 बच्चे इसको qualify कर पाएं तो यह बहुत एक shocking number है तो जो भी यहां पे CHSL 2021 वाले candidate देख रहे होंगे वो यह numbers देख लीजे कि 28,000 लोग बुलाया थे लेकिन 11,000 इक्वालिफाइ कर पाएं हैं typing test याने कि आधे से भी कम qualify कर पाएं तो अगर आपने भी टायर 2 का भी अभी एक्जाम दिया है तो typing अपनी शुरू कर दीजिए भली अच्छा गया हो ना गया हो क्यूंकि finally आपको at the end of the day typing तो सीखनी आनी चाहिए अभी CGL में भी typing को कमबल सरी कर दिया है तो फ्यूचर देखके जो है आप यह typing शुरू कर दीजिए फिर यहां इनने यह भी बता रखा है कि जो है 247 candidates जो है वो DEO post के लिए क्वालिफाइ कर आए गया है चलिए आगे cutoff देख लेते हैं कितना रखा है तो DEO के लिए जो है वो reserve category इसके लिए 7% error allowed है अनreserve के लिए 5% error allowed है फिर जो है main list जिसमें आपका और मेरे जैसों का नाम रहता है उसमें जो है वो 10% error allowed रखी है यहां पे reserve category के लिए और 7% जो है वो unreserve category के लिए allowed रखी है और यहां पे आप candidates qualified देख पारे होंगे तोटल है 11,297 अब इसके आगे जो है DV की बात करें document verification की तो यहां पे इनने बता रखा है कि जो भी regional website रहेगी वहीं पे जो है यह DV के बार में जानकारी आएगी जो है यह commission new Delhi वाला वो headquarter decide नहीं करता है DV कब कराना है यह जो है regional से decide करते जहां से आप अपना admit का डाउनलोड करते हैं various SSC के exams के लिए उसी website पे जो है यह आएगा proper जो है वहाँ उस document में बता देंगे कि किस candidate को कब उसका time जो है फिक्स किया गया document verification के लिए और उस date वहाँ पहुचने के लिए जो है आपको sufficient time भी दिया जाएगा तकरीबन 10 से 15 दि अगर आप hometown में नहीं रहते हैं उस regional website के तो आपको train के ticket और various जो है इंतिजाम करने के लिए 10 दिन का minimum जो है आपको time दिया जाएगा तो इस हफते जो है expected है कि आपकी डीवी के dates आ जाए इस week और आपका जो है डीवी वी वो नवंबर के पूरे नवंबर में आपका करवा द जाएगा तो इतना आप expect कर सकते हैं अभी SSE से अभी हाली में आप जानते भी होंगे कि SSE जो है Saturday और Sunday भी काम कर रहा है वीकेंड पे भी काम कर रहा है तो इसलिए जो है इतना जल्दी expect कर सकते हैं और शायद Saturday Sunday SSE के करमचारियों काम ना करना पड़े इसलिए जो एक के बा टाइपिंग टेस्ट में वो शॉटली जो है अपडेट कर दिया जाएगा वो वन वीक का टाइम भी हो सकता है और उससे जादा का भी हो सकता है तो जब भी जो है ये अपडेट आएगा मैं आपको जो है चैनल पर अपडेट कर दूँगा अब जो मेंन बात रहती है कि post preference जब आप dv कराने जाएंगे तो आपको post preference भरनी होगी कि आपको कौन सा जो है department में जाना है कौन सी post पर जाना है पी ऐसे लेना या LDC लेना है तो different आपसे जो है जानकारी पूछी जाती है जब आपका dv होगा तो वहां के officials को आपको ये बत और जो है, फिर से, फॉरम भरना, और टायर्टू देना और टाइपिंग ठेस्ट होना, mudar 68 का पूरा process आपको फिर से, एक और बार बार करना होगा, तो इस से बचने के लिए, आप रहे होacements की different departments जो हैं vacancy's, इस साल CHSL में उन सबी के बारे में अच्छा knowledge होना बहुत बहुत अधियती आवशक है तो इसी को धियान में रखते हुए मैंने अपने channel पे बहुत सारी videos डाल रखी है उसे बहुत सारे लोगों ने देखा है CHSL 2020 की different post के बारे में और various other things के बारे में अलग अलग departments के बारे में कि क्या उसका मतलब job profile रहती है और कहां कहां offices पढ़ेंगे mainly क्योंकि जो है अगर home location आपकी preference है और आप P.A.S.A. में काम नहीं करना चाहते क्योंकि उत्ता अच्छा इसमें work environment नहीं रहता है तो as LTC जो है किस-किस departments के जो है offices आपके hometown में पढ़ सकते हैं यह सब मैंने अपनी वीडियोस में cover कर रखा है तो उन सभी का link में नीचे वीडियो के description में दे दूँगा और आगे भी में बहुत सारी वीडियोस लाँगा ताकि आप बहुत सारी वीडियोस लाँगा और all the best for your future तो इसके साथ यह इस वीडियो का अंत गाइस, thank you guys for watching this video and I will see you next time